और फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ हैदराबादी मटन मसाला रेसिपी और ये इतनी टेस्टी बनने वाली है कि इसकी ग्रेवी, दानेदार ग्रेवी और रिच ग्रेवी को देखकर आपके मुंह में हंड्रेड परसेंट पानी आने वाला है। तो आप मेरे बताए अनुसार ही रेसिपी ज़रूर बनाएं और स्टेप बाय स्टेप मेरी रेसिपी को फॉलो करें। आपका जो मटन है वो भी इतना ही टेस्टी बनने वाला है। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ मैंने लिया है डेढ़ किलो मटन और डेढ़ किलो मटन को मैंने दो तीन बार अच्छी तरह साफ़ पानी में धोने के बाद में इसको चलनी में रख दिया था ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो इसका सारा निकल जाए। इसके बाद में लिया है मैंने एक कटोरी गाढ़ा दही। दही ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, थोड़ा गाढ़ी दही और खट्टा भी नहीं होना चाहिए। साथ में मैंने लिया है दो चम्मच धनिया का पाउडर, दो चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और फ्रेश हरा धनिया और थोड़ा सा पुदीना और आठ से दस हरी मिर्चों को बीच में से चीर लिया है मैंने और स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सारे मसालों को हम हाथ से बहुत अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि जितने भी मटन के पीस हैं मसाला उनके ऊपर अच्छी तरह से कोट हो जाए। अब हमें क्या करना है, जब भी मसाला अच्छी तरह से कोट हो जाएगा, यहाँ पे फ्रेंड्स मैं हल्दी डालना भूल गई थी तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी का ऐड किया है इसमें। अब इसको हम लगभग एक घंटे के लिए रेस्ट पर रख देंगे। तो इसको ढक के अपने किचन काउंटर पर छोड़ दीजिए एक घंटे के लिए। तब तक हम और मसाला तैयार कर लेते हैं, तो क्योंकि एक घंटा लगभग हमें मसाला तैयार करने में भी लग जाता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा लहसुन लिया है, लगभग चार जो पूरी गांठ होती है लहसुन की वो ऐड किया है और तीन इंच अदरक लिया है, आधे से आधा जायफल लिया है, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और तीन चम्मच सॉरी तीन साबुत मिर्च। इन सब का हम बहुत फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने पेस्ट बना लिया है, देखिए एकदम फाइन पेस्ट बनाया है। अब इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब हम जो हम खड़े मसाले डालेंगे उसको देख लेते हैं। दो तेज़ पत्ते लिए हैं मैंने यहाँ पर और दो इंच दालचीनी, एक स्टार फूल, एक बड़ी इलायची जो काली इलायची होती है, आठ दस लौंग और एक फूल लिया है जावित्री का। तो इन सारे खड़े मसालों को हम जब इसको फ्राई करेंगे तब यूज़ करेंगे। तब तक हमने जो प्याज है, मैंने आठ प्याज ली हैं जिसको हम बारीक बारीक चॉप करके रख लेंगे। ये देखिए मेरे यहाँ प्याज चॉप हो गई है। अब हम ऐड करेंगे ऑयल। जिस बर्तन में हम मटन को बनाएंगे, मैं यहाँ कुकर प्रेशर में बना रही हूँ।
तो मैंने यहाँ पे लिया है लगभग चार बड़े चम्मच तेल के। मटन में या चिकन में तेल का ज़्यादा यूज़ होता है और हमने तेल को बहुत गर्म करने के बाद, धुआं निकलने के बाद हल्का सा उसका टेम्परेचर कम कर लिया था ताकि जो खड़े मसाले हैं वो जले ना और जो उनका टेस्ट है, जो उनकी स्मेल है वो तेल में अच्छी तरह से ऐड हो जाए। अब जो कटी हुई प्याज थी, जो हमने बारीक काटी थी, उसको हम इस ऑयल में ऐड कर देंगे और इसको चलाते रहेंगे। प्याज को हमें हल्का सा ब्राउन होने तक भूनना है, यानी कि जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा बस उस स्टेज तक हमको प्याज को भूनना है। ये देखिए प्याज यहाँ पे हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं भूनना है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम जो हमने मसाला पीस कर रखा था, तो वो सारा मसाला ऐड करने के बाद में लगभग इसे पाँच छः मिनट तक के लिए फिर भूनना है। फ्रेंड्स, जितनी भी मटन चिकन की रेसिपी होती है ना, इसमें भुनाई का काम सबसे ज़्यादा होता है। आप जितना मसाले को या चिकन मटन को भूनेंगे उतना ही आपकी रेसिपी टेस्टी बनेगी। मसाले के भुन जाने के बाद में ऐड कर देंगे हम मैरिनेट किया हुआ मटन। अब इसको हम कंटिन्यू चलाते हुए भूनते रहेंगे जब तक कि इसमें से इसका जो मटन का पानी है वो रिलीज़ ना हो जाए। देखिए इसमें हमने प्याज को भून के डाला था तो ज़्यादा पानी रिलीज़ नहीं होगा, सिर्फ मटन का पानी ही रिलीज़ होगा। तो इसलिए कंटिन्यू हमें इसे चलाते भी रहना है ताकि तले में जो मटन है या मसाला है वो लगे ना। तो इस तरह से मैंने इसको लगभग आधे घंटे से ज़्यादा मैं इसको चला रही हूँ और आप और आप देख सकते हैं अभी इसमें कितना पानी बाकी है। तो मुझे और लगातार इसी तरह से अभी कम से कम पंद्रह मिनट और इसको भूनना पड़ेगा और तब तक भूनेंगे जब तक का इसका पानी सारा सूख नहीं जाता है। तो ये काम तो हमें करना ही पड़ेगा अगर टेस्टी मटन खाना है तो। आ, मटन बनाने या चिकन बनाने में सबसे ज़्यादा काम सिर्फ भुनाई का ही होता है। आप जितना अच्छा मीट को भून लेंगे मीट का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये बताई रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें। यहाँ देखिए चलाते चलाते मटन का सारा पानी सूख चुका है और इसका जो ऑयल है मटन का वो भी सेपरेट होने लगा है। ये पहचान है कि हमारा मटन बहुत अच्छी तरह से भुन गया है। अब हमें जितनी भी ग्रेवी रखनी है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें उबला हुआ पानी ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल एकदम परफेक्ट टाइम होता है पानी ऐड करने का। और हमें ध्यान रखना है, हमें कभी भी ठंडे पानी को ऐड नहीं करना है, हमेशा बॉयल वाटर ही इसमें ऐड करें। अब देखिए हमारा पानी भी, क्योंकि हमने उबला हुआ ऐड किया था तो एकदम डालते ही इसमें बॉयल आ गया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड कर दें। टेस्ट करने के बाद, क्योंकि हमने मैरिनेट करते समय भी इसमें नमक को ऐड किया था। अब इसे हम 10-15 मिनट के लिए और बनने देते हैं। 10-15 मिनट क्या, क्योंकि ये भी थोड़ा सा मुझे कच्चा लग रहा है, मैं इसे 2-3 सीटी आने तक बंद करके रख देती हूँ। अब देखिए यहाँ पे 3 सीटी आने के बाद मैंने मटन को देखा है खोल के, वाह क्या कलर आया है, आप भी देख सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर, और जितना इसका रोगन था, यानी कि जितना इसमें ऑयल था या इसकी जो चर्बी थी, उसका जो कलर आया है कितना अच्छा आया है, देखते ही मुंह में पानी आने लगा है। देखिए कितना अच्छा बना है। बस आप एक बार इस तरह से मटन की रेसिपी ज़रूर बना के देखिए। और मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए अब इसको हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट और कितना डिलीशियस लग रहा है देखने में। और इसकी ग्रेवी आप देख सकते हैं कितनी रिच और एकदम दानेदार ग्रेवी बनी है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद कमेंट्स में लिखना ना भूलें कि आपका ये मटन कैसा बना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।